Hello friend, welcome to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग chemistry के पार्ट फोर को देखने वाले हैं। ठीक है, जैसे आप लोगों को पता है कि हम लोग हर दिन कुछ ना कुछ सेट कर रहे हैं जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस सेट में हम लोग तीस से चालीस क्वेश्चन करेंगे जो कि chemistry के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे एग्जाम में हर एक एग्जाम में एक सौ दो नंबर तो श्योर शॉट पूछा जा रहा है। किसी किसी एग्जाम में चार से पाँच नंबर भी पूछे जा रहे हैं। जो छोटे छोटे एग्जाम हैं जैसे SSC GD हो गया, SSC एमटीएस हो गया, वैसे में पर SSC सीएचएसएल हो गए या फिर बीपीएससी है, एमपीपीएससी है, UPPSC है, उस सब में से भी एक से दो क्वेश्चन तो इससे श्योर आ ही रहे हैं। तो चलिए वीडियो में आगे तरफ बढ़ते हैं। अगला है पहला क्वेश्चन आज का कि निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है। आवेश रहित की बात की जा रही तो ये कौन है? न्यूट्रॉन, जो कि आवेश रहित है। याद रखिए प्रोटॉन में प्लस, इलेक्ट्रॉन में माइनस, न्यूट्रॉन न्यूट्रल। अगला है परमाणु विद्युत क्या होते हैं? तो वे उदासीन होते हैं नेचर में। अगला है इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? ये किया था थॉमसन ने, जे जे थॉमसन। अगला है प्रोटॉन की खोज किसने की? तो ये किया गया था रदरफोर्ड के द्वारा। अगला है न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो ये हुआ था चैडविक के द्वारा, जेम्स चैडविक। अगला है परमाणुवीय नाभिक किसने खोजा था? तो ये खोजा गया था रदरफोर्ड के द्वारा। अगला है एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा हुआ है वो कौन है? वो है बोस। उनका नाम बोस था, वो एक साइंटिस्ट थे। अगला है निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो ये होगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के नाभिक में कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता, उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, ओनली वन। आगे बढ़ते हैं। इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो ये किया गया था डी ब्रोगली के द्वारा। अगला है तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहता है, क्या कहा जाता है? परमाणु कहा जाता है। तत्व के सबसे छोटे भाग को परमाणु कहा जाता है। अगला है डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप में रह सकता है? तो यह है परमाणु। परमाणु ही एक ऐसा कण है जो सबसे छोटा होकर भी सबसे अलग रह सकता है। ठीक है। अगला है किस परमाणु के गुण पर निर्भर करते हैं, सॉरी किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर।
आगे बढ़ते हैं, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के संख्याओं के योगफल को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं द्रव्यमान संख्या। याद रखिए एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। आगे बढ़ते हैं, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है अल्फा कणों के प्रकीर्णन के आधार पर। ठीक है, अगला है, नाभिक के धनावेशित होने की खोज किसने की? तो ये किए थे रदरफोर्ड। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आवेश रहित कण है? तो यह है न्यूट्रॉन। एक क्वेश्चन रिपीट हो रहा फ्रेंड, यहाँ पर मैं कुछ स्किप करता हूँ। हम्म, यहाँ से देखते हैं, परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक क्या है? तो यह है सी ट्वेल्व। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने आणविक सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? तो ये किया गया था जॉन डाल्टन के द्वारा। ठीक है, उसमें उन्होंने एटॉमिक थ्योरी का प्रतिपादन किया था, आणविक सिद्धांत। अगला है, किसी परमाणु के बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? तो आठ। ठीक है, कोई परमाणु को बाहरी कक्षा में कितना रहेगा? आठ ही इलेक्ट्रॉन रह पाएगा। आगे बढ़ते हैं, सोडियम परमाणु के कोर में इलेक्ट्रॉन की संख्या है, तो यह है दस। आगे बढ़ते हैं, परमाणु का द्रव्यमान किन मौलिक कणों पर निर्भर करता है? ठीक, निर्भर करता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पे। अगला है, अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ये क्या था? हाइजेनबर्ग ने। ठीक है, इसे हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल भी कहा जाता है। अगला है, नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने किन कणों की सहायता से की थी? तो इन्होंने अल्फा कणों का उपयोग किया था। अगला है, किसी तत्व की रासायनिक प्रकृति निर्भर करती है, तो ये निर्भर करती है संयोजी इलेक्ट्रॉन पर। अगला है, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं, तो ये निर्भर करते हैं परमाणु संख्या पर। अगला है, निम्नलिखित में से किसे विभाजित नहीं किया जा सकता है? तो ये फोटोन है जिसे हम विभाजित नहीं कर सकते हैं। अगला है, रेडियो सक्रियता की खोज सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने की? तो ये क्या थे? हेनरी बेक्वेरल। ठीक है, अगला है, रेडियो सक्रियता किसका गुण है? तो ये नाभिक का एक प्रॉपर्टी है रेडियो सक्रियता, रेडियो एक्टिविटी। अगला है, रेडियो सक्रियता की इकाई क्या है? तो यह है क्यूरी। आगे बढ़ते हैं, अल्फा और बीटा खंड की खोज किसने की थी? तो ये किए थे रदरफोर्ड ने। अगला है, एक्स किरणों की खोज किसने की? तो ये कहते थे फैराडे ने। तो आज की वीडियो में इतने फ्रेंड। हम लोगों ने ओरिजिनली कुल तीस क्वेश्चनों को देखा है, फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, पर कुछ क्वेश्चन पंद्रह से पंद्रह दो बार रिपीट हो गया है कि क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं फ्रेंड। तो आज हम लोगों ने कुल तीस प्रश्नों किया है। उम्मीद है ये आपके आने वाले जो भी एग्जाम है SSC और रेलवे के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइप का और भी एक वीडियो के साथ। तो के लिए जय हिंद, जय Bharat and finally thanks for watching.